Hello guys, welcome to Sapura classes. आज हम पढ़ेंगे
Blank verse.
तो चलिए अब हम blank verse पढ़ना शुरू करते हैं। तो blank verse पढ़ने के लिए हम सबसे पहले ये जान लेते हैं कि blank verse होता क्या है और इसके बाद हम blank verse के एग्जाम्पल को भी देखेंगे।
Blank verse iambic pentameter line में लिखा हुआ होता है और ये जो है वो अनराइम्ड होता है। मतलब कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि लिखा हुआ है आयम्बिक पेंटामीटर लाइन में होता है। इसका मतलब ये है कि जो blank verse होता है वो मीटर को फॉलो करता है, उसमें एक मीटर होता है और वो अनराइम्ड होता है, मतलब कि उसका कोई भी स्पेसिफिक राइम नहीं होता है। जैसे कि यहाँ आप देख सकते हैं कि five year have passed, five summer with the length of five long winter, and again I hear these waters rolling from their mountain springs with soft inland murmur. यहाँ पर जो राइम है वो फॉलो नहीं किया जा रहा है। यहाँ देखिए जो लेंथ है, जो हियर है, जो स्प्रिंग है एंड जो मर्मर है, इसमें ये सारे अलग-अलग है, किसी में भी राइम नहीं फॉलो हो रहा है। अब मैं आपको राइम्ड वर्ड बता देती हूँ, जैसे कि बीट, विथ, इटेन, बिटेन, ये राइम्ड वर्ड है। टेन, पेन, ये राइम्ड है। तो यहाँ देखिए इसमें कोई राइम नहीं है, लेंथ, here या लेंथ, स्प्रिंग, इस तरह का कोई राइम नहीं है। यहाँ पे राइम को फॉलो नहीं किया जा रहा है। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर मैं आप लोगों को बतला दूँ कि जो blank verse है उसे इंग्लिश में बहुत ही अधिक यूज किया जाता है। अब मैं आप लोगों को कुछ एग्जाम्पल बता देती हूँ, जैसे कि जो जॉन मिल्टन है उन्होंने blank verse का यूज किया था अपने एपिक पैराडाइज लॉस्ट में। फिर जो जेम्स टॉमसन है उन्होंने भी इसका यूज किया था। विलियम वर्ड्सवर्थ ने इसका प्रयोग अपने ऑटोबायोग्राफिकल प्रीलूड में किया था, जो कि 1805 में लिखा गया था। अल्फ्रेड लॉर्ड टेनिसन ने इसका प्रयोग किया था अपने narrative Idylls of the King में। फिर रॉबर्ट ब्राउनिंग ने the ring and the book में blank verse का यूज़ किया था। टी एस इलियट का the Wasteland, ये भी blank verse का ही एग्जाम्पल है। कॉलरिज का फ्रॉस्ट एट मिडनाइट, वर्ड्सवर्थ का जो टिंटर्न एबे है, वो भी ब्लैंक वर्स में ही लिखा गया था। टेनिसन का टीयर्स आइडल टीयर्स भी
blank verse का ही एग्जाम्पल है। आई होप कि आप लोगों को ब्लैंक वर्स समझ में आ गया होगा। Thank you for watching.